नरेंद्र मोदी जिस Shankaracharya से मिले वो कर रहे हैं अब विपक्ष की तारीफें। प्रधानमंत्री मोदी ने Shankaracharya से आशीर्वाद भी ले लिया, पैर भी छू लिए, लेकिन उसके बाद भी Shankaracharya Maharashtra में सरकार बदलने की बात कर रहे हैं। विपक्ष के नेता को मुख्यमंत्री बनता हुआ देखना चाहते हैं और सिर्फ मुख्यमंत्री ही नहीं बल्कि Shankaracharya ने तो ये भी आरोप लगा दिए कि केदारनाथ में सोने का घोटाला हुआ है। वहां घोटाला करने के बाद अब दिल्ली में केदारनाथ का निर्माण कराया जाएगा और फिर एक बड़ा घोटाला होगा। दोस्तों, सभी आरोप कोई और नहीं बल्कि ज्योतिर्मठ के Shankaracharya स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद लगा रहे हैं। अब हो सकता है कि इतने बड़ा मुद्दा उठाने के लिए फिर से मोदी भक्त एक्टिव हो जाए और पिछली बार की तरह Shankaracharya को उल्टा सीधा बोलने लगे। दरअसल शिवसेना यूबीटी प्रमुख उद्धव ठाकरे और Shankaracharya की मुलाकात हुई थी, जिसके बाद मीडिया से बात करते हुए Shankaracharya अविमुक्तेश्वरानंद कहने लगे कि हम हिंदू धर्म का पालन करते हैं, हम पुण्य और पाप में विश्वास करते हैं। विश्वासघात को सबसे बड़े पापों में से एक कहा जाता है, वही उद्धव ठाकरे के साथ हुआ है। उनके साथ हुए विश्वासघात पर दुख है। हमारा दुख तब तक नहीं जाएगा जब तक वो दोबारा मुख्यमंत्री नहीं बन जाते हैं। यहाँ पर Shankaracharya अविमुक्तेश्वरानंद साफ साफ बोल रहे हैं कि वो उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनता हुआ देखना चाहते हैं। बताओ, मोदी जी का अंबानी के बेटे की शादी में उनका पैर भी छू लिया, आशीर्वाद भी ले लिया, लेकिन क्या फायदा हुआ? सारा दिखावा भी कर लिया, लेकिन सब का सब यूं ही रखा रह गया। मोदी जी जिन Shankaracharya अविमुक्तेश्वरानंद के पैर छू रहे थे वो तो उद्धव ठाकरे के समर्थक निकले। फिलहाल Maharashtra में बीजेपी और उसके सहयोगियों की सरकार है, लेकिन इसके बाद भी Shankaracharya उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनता हुआ देखना चाहते हैं। वैसे दोस्तों, Shankaracharya के इस बयान के बाद भक्तों को तो बहुत बुरा लगा होगा। हो सकता है कि वो फिर एक बार सोशल मीडिया पर Shankaracharya को लेकर ट्रोल करने लगे, ट्रेंड चलाने लगे। वैसे जिस तरह से Shankaracharya अपनी वीडियो में ये बात कर रहे हैं, उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाने की बात कर रहे हैं, वो सिर्फ यहीं पर ही नहीं रुके। इस वीडियो में उन्होंने और भी बड़े आरोप लगा दिए, इतने बड़े खुलासे कर दिए जिसको सुनने के बाद आप लोग चौंक जाएंगे। Shankaracharya अपनी वीडियो में आगे बोलते हैं, आरोप लगाते हुए वो बोल रहे हैं कि केदारनाथ में सोने का घोटाला हुआ है, उस मुद्दे को क्यों नहीं उठाया जाता। वहां घोटाला करने के बाद अब दिल्ली में केदारनाथ का निर्माण कराया जाएगा, फिर एक और घोटाला होगा।
केदारनाथ से 228 किलो सोना गायब है। दोस्तों, एक दो किलो नहीं, ये 10-12 किलो नहीं, बल्कि Shankaracharya आरोप लगा रहे हैं और बोल रहे हैं कि केदारनाथ से 228 किलो सोना गायब कर दिया गया है। आज तक उस पर कोई भी जांच नहीं बैठाई गई है। इसके लिए कौन जिम्मेदार है? अब ये कहा जा रहा है कि दिल्ली में केदारनाथ बनाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है जो Shankaracharya बोल रहे हैं, धर्म के नाम पर घोटाला हो रहा है। कभी राम मंदिर की छत चूने लगती है, कभी केदारनाथ में सोना गायब हो जाता है। आखिर इन सब के पीछे कौन है? किसके कहने पर ये घोटाले हो रहे हैं? अगर वाकई Shankaracharya की बातों में सच्चाई है तो इस पर जांच क्यों नहीं हो रही है? केदारनाथ से 228 किलो सोना गायब हो गया और बीजेपी खामोश बैठी है। प्रधानमंत्री अंबानी के यहां पर दावतों में जा रही हैं, लेकिन जांच के नाम पर डब्बा गुल हो चुका है। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है Shankaracharya के आरोपों पर? हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।